बेटा नेक्स्ट हमारा टॉपिक है airways. The air travel today in the fast most comfortable and prestigious mode of transport. आज जो एयर ट्रांसपोर्ट है वो सबसे फास्ट, आरामदायक और बहुत ज़्यादा प्रतिष्ठित हमारा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है। इसके द्वारा बहुत ज़्यादा जो हम बहुत ही डिफ़िकल्ट टेरेन जो एरियाज़ हैं वहाँ तक भी पहुँच सकते हैं। लाइक हाई माउंटेन, जैसे हाई माउंटेन है या ड्रेरी डेजर्ट जो एरिया है, डेंस फॉरेस्ट वाले एरियाज़ हैं, and also long oceanic stretch with great case, और हम बहुत ज़्यादा लंबे जो समुद्र के जो रास्ते हैं उनको बड़ी आसानी से पार कर सकते हैं। एयर ट्रांसपोर्ट के अगर हम कि एयर ट्रांसपोर्ट के अभाव में देश के जो नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट जो राज्य हैं उनके विषय में अगर हम सोचें, जहाँ या फिर बहुत बड़ी बड़ी नदियाँ हैं जहाँ पर हमारा बहुत ऊँचा एरिया है, डेंस फॉरेस्ट है एंड फ्रिक्वेंट फ्लड, जहाँ पर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाती है, ऐसे आदि ऐसे जो एरियाज़ हैं वहाँ पर हम इसके द्वारा बहुत आसानी से पहुँच सकते हैं। हाँ, जो एयर हम अगर देखें कि जो हमारा एयर ट्रैवल है हैज़ मेड एक्सेस ईजियर, जो इन सब चीज़ों तक पहुंचना किसने हमारे लिए बहुत ज़्यादा इजी बना दिया है, एयर ट्रैवल ने। यानी हम एयरवेज के द्वारा इन ऐसे एरियाज तक बहुत ही ईजिली पहुंच सकते हैं। The air transport was nationalised in 1953। 1953 में एयर ट्रांसपोर्ट को हमने नेशनलाइज, उसका नेशनलाइजेशन कर दिया था, नेशनलाइज कर दिया था, राष्ट्रीयकरण कर दिया था। ऑन द ऑप्शनल साइड अगर हम व्यवहारिक तौर पर Indian airlines, air airlines India यानी इंडियन एयरलाइंस की जो दूसरी अनुषंगी हैं या बहुत सारी प्राइवेट एयरलाइंस जो हैं जैसे घरेलू विमान सेवाएं भी ये उपलब्ध करवाती है। एयर इंडिया हमारी इंटरनेशनल एयर सर्विस है। पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड या तेल और नेचुरल गैस आयोग को इसकी अपतटीय सक्रियताओं में या बहुत जो दुर्लभ एरियाज़ होते हैं जहाँ पर हमें बहुत मुश्किल से पहुँचना होता है वहाँ पर वो ऐसे क्षेत्रों में हमारे यहाँ जैसे उत्तर पूर्व के जो राज्य हैं जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के जो इंटीरियर इनलैंड एरियाज़ हैं, इनके अंदर वाले जो एरियाज़ हैं वहाँ पर हेलीकॉप्टर सेवा ये उपलब्ध करवाता है। इंडियन एयरलाइंस की सक्रिय पड़ोसी जो देश हैं जैसे हमारी साउथ ईस्ट एशिया या मिडल ईस्ट या फिर हम ये वहाँ पर ये फैली हुई है। Air travel is not within the reach of the common people, but air जो ट्रैवल है वो सभी व्यक्तियों की पहुंच में नहीं, यानी कॉमन लोग एयरवेज के द्वारा ट्रैवल नहीं कर सकते हैं। ठीक है।
और कॉमन लोगों तक इसकी पहुँच भी नहीं है। Is only in north eastern state और ज़्यादातर ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में इन सेवाओं को आम आदमी तक उपलब्ध करवाने के लिए बहुत सारे प्रोविज़न रखे गए हैं। Are made for extend service to the common people, यानी इन कॉमन पीपल के को तक पहुँच सके ताकि कॉमन पीपल जो है, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के जो लोग हैं वो उन तक इस तरह की सेवाएँ पहुँच सके, वो इनका यूज़ कर सके वहाँ पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती है, तो ऐसे प्रोविजंस किए गए हैं ताकि लोग वहाँ पर इनको यूज़ में ला सकें। नेक्स्ट है ever since human appearance on the earth, अगर हम जब जब से मनुष्य ने पृथ्वी पर जन्म लिया है, यानी उस पर पृथ्वी पर उस अवतरित हुआ है, उसने के विभिन्न जो संचार माध्यम है उनका प्रयोग किया है। लेकिन अगर हम मॉडर्न टाइम में देखें तो इन जितने भी कम्युनिकेशंस के मीन्स हैं इनमें हमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल सकते हैं और बहुत तेज़ी से इसमें चेंजेस भी आए हैं। जो संदेश प्राप्त करता है या संदेश भेजने मैसेंजर को, जो जिसको मैसेंजर मैसेज मिला है, जो मैसेंजर को मैसेज को भेजने वाला है, उसमें बहुत ही गतिविहीन रहते हुए भी लंबी दूरी का संचार बहुत आसान हो गया। अब बहुत ही ईजिली वो लंबी दूरी को ट्रैवल कर सकता है। Personal communication and mass communication include, जो हमारे पर्सनल कम्युनिकेशन है या जो हमारे मास कम्युनिकेशन है, निजी दूरसंचार या जनसंचार जो मीन्स है, उसमें हमारे television, radio, press, film are major means of communication in the country. ये हमारे means of major means of communication है हमारी कंट्री में। भारत का डाक संचार जो है ये विश्व का सबसे, पूरे इंडियन पोस्टल नेटवर्क जो है is the largest in the world, पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा है। It handle parcel as well as personal letter communication. ये पार्सल और निजी जो पत्र होते हैं, लेटर जो होते हैं या तार जो होते हैं, उनको कंसिडर करता है, उनको हैंडल करता है, ठीक है। कार्ड या जो लिफाफा एनवलप जो होते हैं या फिर इट हैंडल कार्ड एनवलप या are the considered first class mail, सबसे जो फर्स्ट श्रेणी की जो मेल होती है उनको समझ उसमें समझा जाता है इनको। और विभिन्न स्थानों पर जो वायुयान जो होते हैं उसके द्वारा इनको पहुंचाया जाता है। Air lift between station cover both land and air, ठीक है, यानी विभिन्न स्थानों पर वायुयान द्वारा पहुंचाए जाते हैं। सेकंड क्लास की जो डाक है उसमें रजिस्टर, पैकेट, बुक्स, न्यूज़पेपर, और मैगजीन्स इंक्लूड हैं। ये हमारे जो लैंड जो हमारे मतलब हम लैंड ट्रांसपोर्ट के द्वारा ही पहुंचाए जाते हैं और इसके लिए हमारे लैंड और वाटरवेज का यूज़ किया जाता है। बड़े शहरों में या नगरों में हमारा डाक संचार जो है वहाँ पर बड़ी शीघ्रता से, जल्दी से हाल ही में छः डाक जो वेज बनाए गए हैं, डाकघर बनाए गए हैं, ताकि लोगों तक बहुत जल्दी से क्विकली डिलीवर हो सके उनके मेल। तो इसके लिए सिक्स मेल चैनल्स बनाए गए हैं। They are called Rajdhani channel और इनको राजधानी चैनल कहा गया है। मेट्रो चैनल सबसे पहला Rajdhani channel, metro channel, green channel और जो हमारे business channel, bulk mail channel and periodical channel, ये हमारे सिक्स मेल चैनल्स हैं, वो इंक्लूड किए गए हैं। टिल मार्च 2010, अगर हम मार्च 2010 तक देखें तो 548.32 million mobile connected work in India. Bharat में 548.32 मिलियन मोबाइल कनेक्टेड थे। Make comparison with any other country to our choice, हम इसको दूसरी कंट्री से इसकी तुलना भी कर सकते हैं। India has one of the large largest telecom network in India Asia. Bharat में संचार तंत्र में जो भारत है वो एशिया का सबसे लार्जेस्ट टेलीकॉम नेटवर्क है इंडिया में। Excluding urban place more than two of the village in India have already been covered with subscriber trunk dial STD telephone facility. लेकिन जो हमारे नगर, जो हमारे अर्बन क्षेत्र हैं उसके अतिरिक्त भारत के दो तिहाई टू थर्ड जो टू थर्ड से ज़्यादा गांव एसटीडी सेवा से जुड़े हुए हैं। सूचना के प्रसार को आधार स्तर से उच्च स्तर तक डेवलप करने के लिए भारत सरकार ने देश के हर एक गांव में 24 घंटे एसटीडी सुविधा के विशेष जो है फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई है। In order to strengthen flow information from grass root to high level, यानी ताकि हमारी ये सारी जो फैसिलिटी है ये बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से हाई लेवल तक पहुंच सके। There is the uniform rate of STD facility all over the India, और पूरे इंडिया में एक एसटीडी जो है उसकी एक ही दर जो है एसटीडी की दरों में भी नियमित किया गया है, यानी सब में एक ही यूनिफॉर्म रेट है एसटीडी के। It has been made possible by integrating the development of in technology with communication technology, और ये सब सूचना संचार या जो हमारी स्पेस टेक्नोलॉजी है उसके डेवलपमेंट के साथ ही संभव हो पाया है। Mass communication provide entertainment and creates awareness among people.
About various national programme and policies. जो मास कम्युनिकेशन है या मास कम्युनिकेशन मानव को मनोरंजन के बहुत से राष्ट्रीय कार्यक्रम या उनकी जो पॉलिसीज़ हैं उसके विषय में जागरूक करता है। इसमें हमारे रेडियो, समाचार पत्र जो होते हैं, पत्रिकाएँ, किताब और जो हमारी मैगज़ीन्स होती हैं, फिल्म्स होती हैं, वो सभी इसमें इंक्लूड हैं। इंडियन ऑल इंडिया रेडियो यानी जिसको हम आकाशवाणी कहते हैं, वो राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और स्थानीय भाषा में देश के विभिन्न भागों में अनेक जो वर्ग हैं उनके व्यक्तियों के लिए बहुत सारे कार्यक्रम प्रसारित करती हैं। Doordarshan, the national television channel of India, is one of the largest territorial network in the world. Doordarshan जो है वो देश के राष्ट्रीय समाचार और संदेश का माध्यम है और ये विश्व के बहुत बड़े संचार तंत्रों में से एक है। ये विभिन्न अलग अलग जो आयु वर्ग के व्यक्ति के लिए मनोरंजन, बहुत उनके जो एजुकेशनल से लेकर उनके स्पोर्ट्स तक की जो सारी इंफॉर्मेशन है, उस तरह के प्रोग्राम को ये प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट कराता है, ठीक है, उनको प्रसारित करता है। Indian India publish a large number of newspaper and periodically annuals और भारत में वर्ष भर अनेक जो इतने न्यूज़पेपर हैं या पत्रिकाएँ हैं वो प्रकाशित होती रहती हैं। ये जो जर्नल्स होते हैं they are the different types depending upon the periodicity. ये पत्रिकाएँ सामयिक होने के नाते यानी कैसे होती है ये आ, कुछ पत्रिकाएँ जो होती है वो महीने में पब्लिश होती हैं, कुछ हमारी वीकली पब्लिश होती हैं, कई प्रकार की होती हैं। समाचार पत्र यानी जो न्यूज़पेपर है वो लगभग हमारे हंड्रेड लैंग्वेज में और बोलियों में प्रकाशित होते हैं। सबसे हमारे देश में सबसे ज़्यादा समाचार पत्र हिंदी भाषा में पब्लिश होते हैं, ठीक है, यानी सबसे ज़्यादा हिंदी भाषा के पब्लिश हैं, followed by English and Urdu, और इसके बाद इंग्लिश और उर्दू के समाचार पत्र आते हैं। भारत विश्व में सबसे ज़्यादा फिल्म का जो फिल्म बनाने वाला है, largest producer of feature films in world, पूरे वर्ल्ड में फिल्म जो फिल्म्स बनाने वाला है। इतने ये बहुत ही कम समय में बहुत ही कम अवधि वाली फिल्में, वीडियो जो हमारी वीडियो फीचर्स फिल्म होती हैं या फिर हमारी छोटी छोटी वीडियो फिल्में बना भारत और विदेशी सभी फिल्मों को प्रमाणित करने के लिए एक central board of film certification जो है उसका भी उसको बनाया गया है, यानी जिसको हम कहते हैं, हाँ, जो हमारी सेंसर बोर्ड होता है वो फिल्म को ऑथोराइज करता है, ठीक है।
ये इंडियन और फॉरेन फ़िल्मों के दोनों को की अथॉरिटी उसको प्रमाण बोर्ड बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा international trade. The exchange of good among people, states and countries refer to as trade. राज्य और देश के, देश में व्यक्तियों के बीच वस्तुओं के जो एक्सचेंज आदान प्रदान को व्यापार कहलाता है। यानी जब हमारा किसी राज्य या हमारे देश में व्यक्तियों के बीच जो व्यक्ति होते हैं या जिसमें हम किसी को भी इंक्लूड कर सकते हैं, कंपनीज जो होती हैं वो भी इसमें इंक्लूड होती हो सकती हैं। तो हमारी जो अलग अलग जो लोग होते हैं जब उनके बीच में किसी भी वस्तु का एक्सचेंज होता है, ठीक है, यानी वो सामान को आदान प्रदान करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, ट्रेड कहलाते हैं। The market is the place where such exchange take place. और मार्केट ऐसी जगह है जहाँ पर इस तरह के एक्सचेंज होते हैं। Trade between two countries is called international trade. जब ये ट्रेड दो कंट्रीज़ के बीच होता है तो उसको इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं। It may take place through sea, air और लैंड रूट। और ये हमारा समुद्र या फिर हमारा हवाई एयर के द्वारा या लैंड रूट्स के द्वारा हो सकता है। While local trade is carried in city, town and village. जबकि हमारा जो लोकल ट्रेड होता है वो हमारा सिटी यानी हमारे जो शहर हैं या कस्बे हैं या हमारे गांव के बीच होता है। इसको हम state level trade is carried between two or more state. और जबकि हमारा जो स्टेट लेवल पर जो ट्रेड होता है वो दो या दो से अधिक स्टेट के बीच में होता है। एडवांसमेंट और international trade of country is an index to its economic prosperity. और हम एक देश के जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसकी जो डेवलपमेंट है उसके आर्थिक जो इकोनॉमिक जो प्रॉस्पेरिटी है उसका सूचक है। इसलिए इसे राष्ट्र का आर्थिक बैरोमीटर भी कहा जा सकता है। यानी हम जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसके द्वारा हम अपनी कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट को भी नाप सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको इकोनॉमिक बैरोमीटर कहा गया है किसी भी कंट्री का। नेक्स्ट है, as the resource as space bound no country are without international trade. अगर हम देखें कि सभी जो देश हैं, सभी देश की जो है वो अपने इंटरनेशनल सभी देश के जो इंटरनेशनल व्यापार, सभी देश अपने इंटरनेशनल व्यापार पर निर्भर हैं और क्योंकि यहाँ पर संसाधनों की जो हमारी उपलब्धता होती है वो हमारे क्षेत्रीय है, हमारे क्षेत्र पर कितने संसाधन हैं और इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी अलग अलग है। ठीक है, export and import are the are the component of trade. Export और इम्पोर्ट जो है हमारे व्यापार के कंपोनेंट है। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का जो डिफरेंस होता है वो ही हमारे देश के जो हमारा ट्रेड जो बैलेंस होता है, हमारे ट्रेड के बैलेंस को तय करता है। When the value of export exceeds the value of import, it is called the favorable balance of trade. अगर हम ये देखें जो हमारा एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट की जो वैल्यू है वो हमारे इम्पोर्ट की वैल्यू से अधिक हो तो उसे अनुकूल व्यापार संतुलन कहते हैं, यानी favourable balance of the trade कहते हैं। ऑन द कॉन्ट्ररी, इसके विपरीत अगर हम ये देखें कि if value of imports exceeds the value of export, अगर हमारे निर्यात की अपेक्षा निर्यात की अपेक्षा अधिक आयात है तो असंतुलित व्यापार कहलाता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, अनफेवरेबल। ठीक है, यानी अगर हमारा if the value of import exceed value of import ज़्यादा है किसके मुकाबले, एक्सपोर्ट के मुकाबले, ठीक है, यानी इम्पोर्ट ज़्यादा है और एक्सपोर्ट कम है तो ये अनफेवरेबल है। लेकिन अगर हमारा वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट ज़्यादा है और इम्पोर्ट कम है तो हमारा ये फेवरेबल है, यानी एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है तो हमें ज़्यादा इनकम होगी। इन है India has trade relation with all the major trading blocs and all geographical region of the world. Bharat में जो विश्व के सभी भौगोलिक जो हमारे ज्योग्राफिकल रीजन है पूरे वर्ल्ड के और जितने भी ट्रेड जो रीजन है उनके साथ भारत के ट्रेड रिलेशन है। पिछले कुछ वर्षों से अगर हम देखें, among commodities the export share of agriculture and allied product has been 99.9%, यानी हम, आ, हम जो कुछ अपने एक्सपोर्ट के शेयर्स जैसे एग्रीकल्चर में या जो हमारे अलाइज अलाइड जो प्रोडक्ट है वो 9.9% है। ओर्स एंड मिनरल्स वो 4.0% है। जम्स और हमारे जेम्स और ज्वेलरी जो है वो 14.7% है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है हमारा 16.8% है, ठीक है, जिसमें हमारा कोल भी इंक्लूड है। और ये हमारा 2010 और 11 के अकॉर्डिंग हमने इनको देख सकते हैं, यानी हमारे जो एक्सपोर्ट में जो हमारी वृद्धि हुई है वो इस तरीके से है। The commodities commodities import of India include petroleum and petroleum product. Bharat में जो हमारा जो कमोडिटी इम्पोर्ट है इंडिया में उसमें पेट्रोलियम और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स इंक्लूड हैं, जिसमें 28.6 परसेंट है। पल्स और प्रीशियस स्टोन्स जो हैं वो 9.4 परसेंट है, केमिकल 5.2 परसेंट है, मशीनरी 6.4 परसेंट है। और ये इसको भी हम 2010 और 11 के सेंसस से देख सकते हैं। Bulk import as group registered a growth counting four four twenty eight point two percent of total import. अगर हम बल्क इंपोर्ट को देखें तो उसमें हमारा twenty eight point two percent है इसका टोटल इंपोर्ट में। और दिस ग्रुप इंक्लूड फर्टिलाइज़र, और इस ग्रुप में हमारे फर्टिलाइज़र जो है वो three point four percent, cereals fourteen point three percent, edible oil seventeen point four percent है। और हमारा न्यूज़ जो न्यूज़ प्रिंट है यानी पेपर बोर्ड मैन्युफैक्चरिंग या न्यूज़ प्रिंट जो है हमारे वो फोर्टी पॉइंट थ्री परसेंट है। International trade has undergone a sea change in the last fifteen year. जो हमारा इंटरनेशनल ट्रेड है वो हमारा उसमें जो चेंजेस आए हैं लास्ट फिफ्टीन ईयर से, बहुत हमें सी चेंजेस हमें वहाँ पर चेंजेस बहुत सारे देखें। Exchange of commodities and goods have been suppressed by change of the information and knowledge. हमारे जो बहुत सारे जो वस्तुएँ हैं उनके एक्सचेंज की अपेक्षा जो हमारी इंफॉर्मेशन जो नॉलेज है वो या जो हमारी टेक्नोलॉजी है उसका बहुत ज़्यादा एक्सचेंज बढ़ गया है। यानी अगर हम देखें तो हमारा वस्तुओं का एक्सचेंज की बजाय हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इन सब चीज़ों का एक्सचेंज बढ़ गया है। ठीक है, यानी अभी हम देखें कि जो हमारा इंटरनेशनल ट्रेड में हमारा क्या चेंज आया है कि पहले क्या होता था कि बहुत सारे सामान को हम एक्सचेंज करते थे, गुड्स को एक्सचेंज करते थे, बट अब हम अपनी नॉलेज अपने इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर रहे हैं। India has emerged as software giant at international level and it is earning large foreign exchange through the export of information technology. Bharat जो इंटरनेशनल स्तर पर एक सॉफ्टवेयर महाशक्ति के रूप में आगे आया है और यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से बहुत ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज को हम इकट्ठा कर रहे हैं। हम अपनी इंफॉर्मेशन जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा tourism as a trade. Tourism जो कि एक व्यापार के रूप में है। Tourism in India has gone substantially over last three decade. पिछले तीन दशकों से हम भारत में देखें तो टूरिज्म जो इंडस्ट्री है वो उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है। Foreign tourist arrival in country witness as increase of 11.8 percent during year 2010। 2010 के उसमें हम देखें तो हमारे जो कंट्री है उसमें फॉरेन जो टूरिस्ट हैं उनका बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है उनके आने में, और वो कितने हैं 11.8 percent as against the year 2009। 2009 के मुकाबले में हम देखें तो ये बहुत ज़्यादा है। Contributing as sixty four thousand eight hundred eighty nine crore of foreign exchange in two thousand ten. तो इसमें कितना है हमारा sixty four thousand eight hundred eighty nine crore जो है ये हमारा विदेशी मुद्रा हमें इससे फॉरेन एक्सचेंज प्राप्त हुआ है 2010 में। 5.78 million foreign tourist visit India in two thousand ten, यानी टू थाउजेंड में five point seventy eight million जो फॉरेन टूरिस्ट थे वो भारत में आए थे और more than fifteen million people are directly engage in this tourism industry और 15 मिलियन पीपल से ज़्यादा जो लोग हैं वो टूरिज्म इंडस्ट्री में डायरेक्टली एक्सचेंज उसमें लगे हुए हैं। Tourism also promotes national integration, provide support to local handicraft and culture purchase. जो इंडस्ट्री, जो हमारा टूरिज्म है ये हमारी जो नेशनल जो हमारी राष्ट्रीय एकता है उसको भी बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करता है। यहाँ स्थानीय हस्तकला या हमारी जो सांस्कृतिक जो हमारे उद्यम हैं उनको भी ये आगे बढ़ाता है। इंटरनेशनल स्तर पर हमें हमारी संस्कृति, हमारी विरासत की समझ विकसित करने में बहुत ज़्यादा ये हेल्प करता है। हम अपने कल्चर, अपने हेरिटेज को समझ पाते हैं। Foreign tourist visit India for heritage tourism, eco tourism, adventure tourism, culture tourism, medical tourism and business tourism. और विदेशी जो टूरिस्ट हैं वो भारत में विरासत पर्यटन या फिर यहाँ पर पारी पर्यटन जिसको इको टूरिज़्म कहते हैं, बहुत एंटरटेनमेंट एडवेंचर यानी रोमांचकारी पर्यटन के लिए आते हैं, हमारे कल्चरल टूरिज़्म के लिए आते हैं, मेडिकल जो उसके लिए पर्यटन के लिए आते हैं, हमारे बिजनेस टूरिज़्म के लिए यहाँ पर आते हैं। Bharat there is a vast potential for development of tourism in all part of the country. Bharat में जो फॉरेन टूरिज़्म है उसके लिए यहाँ पर बहुत सारे कंट्री में हमारी अलग अलग पार्ट है। Efforts are being made promote different types of tourism upcoming. यानी हम ये देखें कि लेकिन जो कुछ हमारे जो सामरिक कारण है इनको विकसित करने को अब हम प्रोत्साहित नहीं कर सकते और हम आगे आने वाले the potential for development tourism in all part of हमारी बहुत सारे पोटेंशियल हमारे टूरिज़्म जो है हमारी कंट्री में हम उनको बहुत बड़े तौर पर उनको डेवलप करना है। Efforts are being made to promote different types of tourism for this upcoming industry. और बहुत सारे एफर्ट किए जा रहे हैं अलग अलग तरीक़ों से इस टूरिज़्म को बढ़ाने के लिए, यानी ये जो टूरिज़्म इंडस्ट्री है इसको आगे आकर इसको विकसित करने के लिए हम अलग अलग तरीके से बहुत सारे जो हमारे एफर्ट्स हैं यानी बहुत सारे तरीक़ों से अलग अलग तरीक़ों से हम इसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।